उत्तर प्रदेश के फतेपूर जीले से सलेमपूर गौं में एक चौकाने वाली घटना सामने आई राम लीला में हनुमान की भूमी का निभार एंपचास वर्षिय वक्ति की मंच पर ही मौत हो गई राम स्वरूप की निकली पूच के आग लगने के बाद दिल का दोड़ा पड़ा और तुरत मौत हो गई शनिवार राद की घटना का वीडियो शोशल मीडिया बाव वाइडल हो गया है एक आधिकारी ने कहा कि राम निला की प्रस्तूती के दोड़ान हनुमान की पूच में आग लगने के तुरत बाद किर्दाय निभा रहे राम स्वरूप जमीन पर गिर गए और एक मिनट के भीतर उसकी मृत्ति हो गई उन्हें अस्पताल ले जाया गिया जहां उन्हें मिर्त गोशित कर दिया गया गट्ना के वक्त राम स्वरूप की पत्नी अनू सुईया और पडिवार की अनसदसे मौजूद थे ग्राम प्राधान गुलाब ने बताया कि राम स्वरूप अपना जीवन यापन करने के लिए ठेला चलाता था उन्होंने कहा कि उसके पडिवार में पत्नी और दो साल की बेटी रूपा है परिजनों ने पुलिस को बताई विनार अभिवार शाम शव का अंतिम संसकार कर दिया घाटा की थाना प्रवारी प्रवीन कुमान ने कहा कि घटना उनके संग्यान में आई है और पुलिस की एक टीम मामले की जाच के लिए गौं का दोडा करेगी प्रसुती रोग का अनुभवी चिकीट सकों के से त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हॉस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आईसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाईल नंबर 9-6-9-1-2-8-8-5-6-0 पर या फिर संपर्क करें 7-5-6-8-3-1-5-5-1 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 0-7-6-2-3-5-9-9-7-4 पर या फिर संपर्क करें 8-6-0-2-8-8-5-9-9-0 पर